पांगलूरू में एर इंडिया शो का आज दूसरा दिन है आज इस मौके पर रक्षा मंत्रियों का सम्मेलन होने जा रहा है और सीधर रुप करेंगे ग्री मंत्री के एक दिशेश साक्षतकार का तो जहां पर न्यूस पेपर रिपोर्ट में कह रहे हैं कि मार्जिन कम हो रहा है लेकिन जिस तरह भीड़े आई तो ऐसे लग रहा था कि BJP जो है वो उनका चुनाव प्रचार जो है और वॉट प्रतिसत भी हमारा बढ़ेगा और इसका सबसे बड़ा परिचायक है कि यहां पर जिस कॉंग्रेस पार्टी के और गेनाइजेशनल केडर के सेंकडों लोगों की हत्या कॉम्मिनिस्ट शासन में हो गई थी वो कॉंग्रेस पार्टी ने बहुत कम सीटे लेकर कॉम्मिनिस्टों के साथ समधान किया है और जो कॉम्मिनिस्ट पार्टी कभी त्रिपूरा में किसी के साथ नहीं जाती थी वो कॉम्मिनिस्ट पार्टी ने भी कॉंग्रेस के साथ समधान किया है इसका मतलब है वो दोनों ये बात को स्विकार कर चुके हैं कि हम अकेले भारती जनता पार्टी को नहीं हरा सकते हैं और यह हमारे लिए बहुत अच्छी पोजीशन है मैं मानता हूं हम त्रिपूरा में हम अब तक का हमारा सबसे अच्छा परिणामी इसमाले कराएंगे तो यह अगर गटबंदन तै है तो जब गटबंदन इस तरह बन रहा है कि कॉंग्रेस लेफ पार्टी मतलब एवरिबड़ी गेट टूगेधर टूड़ीट बीजेपी ये एक सोची समझी अगर रण नीती है तो क्या यह आप समझते हैं इसके लिए इक इस बिग चैलेंज फ इससे आत्मयिस्वास बढ़ना चाहिए क्योंकि हम इतने ताकतवर हो गए हैं कि कोई अकिला लड़ना नहीं चाहता अगर ताकतवर हुए हैं तो हमने एक आत्मयिस्वास के साथ जनता के बीच में जाना चाहिए और हमने पांस साल में जो करा है वह बताना चाहिए जो हमने बताए आप तक कि चुनाव परिनाम के अंदर मैंने चार रिलिया करी है, तिन रोडसो करें हैं, मैं आपको बताता हूं कि आज का रोडसो का जो द्रश्य मैंने देखा है, मैं कई बार त्रपुरा है, पार्टी अद्यक से नाते भी आया हूं, किम्पेन में भी आया हूँ, गुरू मंत्री नाते भी आया हूँ और चुनाव के बगर भी आया हूँ, वगर ऐसा दरस्च में ने मेरे जीवन में नहीं दिखा जी, वो मैंने देखा भीड बहुत थी, लेकिन जो त्रिपुरा के जो लोग है वो अकसर कहते हैं कि जो लोगों की जो सोच है वो सेंटर लेफ्ट है, ज्याद अतर, लेकिन पिछले इलेक्शन में आपने चलो पल्टाई का जो नारा दिया था, उसके बाद क्या आपको लगत है कि विश्वास अभी भी लोगों का आपकी पार्टी पर है, देखे चलो पल्टाई का नारा आप सरसरी तोर पर देख रहे हैं, हमने सरकार बदलने के लिए चलो पल्टाई नहीं कहा था, मुख्यमंत्री बदलने के लिए चलो पल्टाई नहीं कहा था, या पार्टी इन आम तोर पर सरकारी करमचारियों के लिए वामपंथी दलों से बहुत सारी अपेक्साय होती है यहाँ पर कई सालों से वामपंथी दल सरकार में था पाचवा पे कमिशन इनको तनख्वा में दिया जाता था हमने आने के बाद सात्ववी पे कमिशन को काम किया और बजेट भी अच्छे करे है फिस्कल डेपिसिट बढ़ाये बगर तो रेवेंडिय जनरेट हुई इसके साथ साथ हमने हिंसा को समाप्त करने का वादा किया था और हमने हिंसा को समाप्त किया है हमने नसे के कारोबार को जो बंगलादेश सी सीमाओं से आता है उसको रोकने का वादा किया था आज मैं आत्मों इस्वास के साथ कह सकता हूँ हमने त्रिपूरा के अंदर नसे के कारोपार पर बड़ी कठोड़ता से नकेल कसी है और इसका जनता में एक अच्छा मेसेज है और हम इस बार नारा लेकर आये हैं त्रिपूरा सांत हो चुका है त्रिपूरा में अब वाइलन्स नहीं है अब त्रिपूरा को सम्रूद्य बनाने का समया आया है मोदी जी और मानिक सा की डबल एंजिन की सरकार ने वो वादे को पूरा करने के लिए भी अब तक बहुत पहले विपलव देव जी ने किया अब मानिक साजी कर रहे हैं और मोदी जी का जो केंद्र से गरीब कल्यान का थ्रस्ट है वो गाउं तक पर को लिट हुआ है मानिक जी और विपलव जी को आपने जो चेंज किया उसे एक इमेज भी जाता है कि कंट्रोल सब दिल्ली से होता है अब आप इसकी व्याख्या इस तरह से कर सकती है परन्तु यह पार्टी का सिस्टिम है और कंट्रोल करने के लिए कोई बढ़लाव नहीं होता है किसी भी कारेकरता का ज्यादा उप्योग करने के लिए बढ़लाव होता है सप उनको सव्वायता करें हैं तो कभीने कभी कोई राज्य से सेंटर में आता ही है आज हमने विपलाव दैगी जी को राज्य सभा का मेंबर बनाए है हरियाना जैसे महतोपूर्ण राज्य का प्रभारी बनाया जो दिल्ली के मुहाने पर है और इसके साथ-साथ राष्ट्य मंत्री भी बनाएं तो वो केंद्र की रादनीती में अपना अच्छे से योगदान दे रहें त्रिपूरा की रादनीती में भी मानिक साहजी के साथ रहकर उनको स्वाहता करें तो इसको कोई इस प्रकार के द्रश्ट्रीकॉन से देखने की जरूरत नहीं है अखि और कोई द्रुष्टी से नहीं देखना जी अब प्रद्यूत जी जो है वो तिप्रा मोथा की तरफ से वो बहुत किंग मेकर जैसे उनका इमेज बन गया है कि अगर हंग एसेमली होते हैं तो वो किंग मेकर बनेंगे मीडिया भी उनकी तरफ चलिए तो बांग बननी ही नही क्योंकि यांग कॉंसिटेंस या छोटी है बाया बज़े के पहले पूर्ण बहुमत से बातिया जन्ता पार्टी की सरकार बन जाएगा उत्तरपूर्वी राज्यों दो और राज्यों में चुना हो रहे हैं आपके साब से उन दोनों राज्यों में भी क्या ऐसे मुद्दे ह जो आपको you know what you think is important देखें समग्र उत्तरपूर्व के अंदर नरेंद्र मोदी जी के प्रदान मंत्री बनने के बाद हमने उत्तरपूर्व को बदलने के लिए बहुत कुछ किया है सबसे पहले उत्तरपूर्व के अंदर आज सान्ती हैं कई सारे उग्रवादी संगठन थे कई सारे उग्रवादी संगटरनों के साथ हमने समझोता किया है बोडो लेंड का समझोता हुआ आरबी जन जातियों के साथ समझोता हो गया हमारा यहां पर त्रिपूरा में ब्रू और रियंग और मानुविय तरिके से 40,000 परिवार 25 साल से ज़्यादा समझ से रहते थे उनको सेटल करकर बसाया गया यहां पर भी एनलेप्टी के साथ समझोता किया गया लगबग लगबग 8,000 से ज़्यादा आर्म्ड कैडरों ने आत्मसमरपन करकर में आना पसंद किया है तो जो उत्तरपुर्व को पहले ब्लॉकेड, बन, बंदमा के इंसरजन्सी के लिए जाना जाता था आज इसकी जगए वहां रोड बन रहे हैं सभी राज्यों में रेल पहुंचने को आई हैं सभी राज्यों में एरपोर्ट दिये गए हैं यह एक एरपोर्ट था वहां क्रिपूरा जैसे राज्यों में दूसरा भी हम बना रहे हैं तो धेर सारा विकास का काम नौर्थ हिस्ट को इसे विकास से युक्त बनाने का काम प्रधान मंत्री जी ने का है और आठ साल के कम समय के अंतराल में प्रधान मंत्री जी स्वयम 51 बार नौर्थ इस्ट आये 51 टाइम आजादी से अब तक किसी भी प्रधान मंत्री की फ्रिक्वन्सी नहीं रही है और हर 15 दिन में एक कैंद्रिय मंत्री को कंपल सरी यहां ना है है इसके साथ कोरोना के समय से जो परंपरा सुरू हुए । फ्री चावल देने की सबसे ज्यादा फाइदा अगर किसी एक सेत्र को प्रतिसत आबादी के प्रतिसत में हुआ है तो नौर्थ हिस्ट के हम और आज नौर्थ हिस्ट के गरिब को यह मालूम पड़ जाया है कि मेरे घर को complete करने का काम नरेंद्र मुदी जी ने किया है identity politics बहुत बड़ी चीज़ होती है उतरपूर्वी राजों में मतलब उनकी जो identity है वो अगर मिठ ना जाए उसको preserve करके रखना especially tribal areas में यह बहुत एक sensitive मसला है तो मेघाले और नागलेंड में चुनाव होने वाले हैं वहाँ पर यह issue उठ रहा है ने मगर उनको अब तो 9 साल में परिचे हो गया है media जो हमारे लिए अफ़ाय फिलाता था कि हम आएंगे तो आपकी identity चल जाएगी बुटा मोदी जी के आने के बाद local languages और trendy हो गई और मजबूत हो गई अब प्रत्मिक सिक्सा स्थानिय भासाओं में होने लगी है और इतना ही नहीं कई सारी बोलियां जैसे मनिपुरी है जैसे यहां की बोली है त्रिपुरा की कई सारी बोलियों में भी सिक्सा का प्रचार प्रसार बढ़ने लगा है बोडो लैंड में भी उनकी भासा में प्राथमिक सिक्सा होने लगी तो उनकी आइडेंटिटी को और मुखर कर मद्बूत करने का काम भारतिय जनता पार्टी की सरकार ने कि यह एक भी राष्ट्रिय परवय ऐसा नहीं है जिसमें नौर्थ इस्ट के कलाकारों ने दिल्ली के प्लिट्फॉर्म पर पर्फॉर्म नहीं किया है उनके लिए देश भर के अंदर स्विक्रितु बढ़ी है नरेंद्र मोधी जी के लिए कई पत्रकार एनालिसिस करते करते आर्टिकल लिखते हैं तो मैं पढ़ता हूं कि भी नरेंद्र भाई ने रोड कनेक्टिविटी बढ़ा दी नरेंद्र भाई ने एर कनेक्टिविटी किया है तो उत्तरपूर्व और बाकी के भारत के हिस्सों के बीच में जो मन की दूरी थी उसको समाप्त कर दिया है आज उत्तरपूर्व के लोगों को मन से लगता है कि भारत के बाकी हिस्सों में हमारा सन्मान है यहां भारत के लोगों का सन्मान होना चाहिए नागालेंड मे भी इस्टन नागालेंड में कुछ लोगों ने उपसा कर इलेक्षन का बहिस्कार करने का एलान करवाय था अभी एंपियों ने विड्रो कर लिए उन्हों का हमें मोदी जी पर भरोसा है तो यहीं बताता है कि अब इहें चीजें नहीं चलने वाले वह जो अकॉर्ड है उसका अभी तक वो सुलज नहीं पाया अभी तक दिखें सुलज नहीं पाया है एकॉर्ड किस चीज के लिए होते हैं एकॉर्ड हिंसा बन करने के लिए हिंसा तो बंदी हो गई है और इस पर डिसकर्सिंट चल रहा है जब उत्तरपूर्वी राजयों में जब इलेक्शन होते हैं हमेशा जो यह बाते चलती है कि CAA NRC को लेके लेकिन इस बार यह तीम राजयों में चुनाम होने वाले हैं इस महीने और CAA NRC की बात ही नहीं उठ रही आप भी नहीं उठा रही और opposition भी नहीं उठा रही हमारा उठाने का सवाल ही नहीं है क्योंकि यहाँ पर सेडूल सीक्स और इनर लाइन परमिट से प्रोटेक्टेड लगबग लगबग 80% से ज्यादा इससा है इसलिए इससे प्रभावित ही नहीं होता है जनजाती लोगों की जो समस्याएं है उनको किस तरह दूर किया हुआ है बीजेपी ने और ऐसा आपको क्यों लगता है कि जो जनजाती समुदाए है बीजेपी को वोट देगी इस बार देखे मैं आपको बताता हूँ जनजाती समुदाए की बहुत सारी दिक्कती थी एक तो मन से वो उनकी स्विक्रूती चाहते थे नरेंद्र मोदी जी ने बड़े प्यार से जनजातियों को गले लगाने का काम किया है इतने सालों के बाद पहली बार कोई राष्टपती जनजातियों समात से बनी है इतने सालों के बाद पहली बार जनजातियों गवरोद युएस भगवान बिरसा मुंडा की जन्मदिन के पर मनाया जा रहा है इतने सालों के बाद 1857 से पहले से जिन जन जाती है स्वतंतरता सैनानियों ने देश को स्वतंतर कराने के लिए योगदान दिया इसके दस बड़े-बड़े मिज्यम 200 करोड की लागत से बनाये जा रहे हैं एक लब्या स्कूल लगबग लगबग 335 बढ़ जाएंगे तो यह बहुत बड़ी उपलब्दी है उनको लगता है कि यह सरकार हमारे लिए सोच रहे है इसके साथ साथ देश भर के जो गरीबों को फाइदा हुआ वो पूरा फाइदा जन जाती है समाज को किसी भी बेदबाव के वगर मिला है मैं पश्टता से कह सकता हूँ कॉंग्रेस के सासन में नहीं होता था आज गरीबों को घर मिल रहा है तो क्यूंकि जन जाती समाज में सबसे ज़्यादा गरीबी थी सबसे ज़्यादा फाइदा उनको उगा है घर में पानी पहुँच रहा है उनके घर में बरबर पहुँच रहा है घैस का सिलिंडर मिला है उनको भी मिल रहा है पांच लाग तक का हेल्थ का कार्ड मिल रहा है तो उनको भी मिल रहा है मुप्त चावल उनको भी मिल रहा है देर सारी चीजे जो मोदी जी ने आम गरीबों के लिए की इसका किसी भी बेद बाव के बगएर उसका फाइदा जन्जातियों को मिला है और जन्जाति को भी अब विकास का अन्भव होने लगा है कि हमें गुम्राग करकर जगड़ा लगाकर हाथ में थ्यार थमा दिये गए अगर हमारा कल्यान नहीं हुआ पीडियां बरबाद हो गई आज सांती के कारण डेवलप्मेंट संभव हुआ है, सांती के कारण जन जाती के बच्चों का सिक्सा समाप्त हुआ है और सांती के कारण रोजगारी भी बड़ी है और यह जो नरेंदर मोदी जी का संदेश है, विक्सित नौर्थिस्ट पूरे भारत में एंजिनरिंग अजूबा माने जाएंगे इस प्रकार के डबल डेकर ब्रीज नौर्थिस्ट के अंदर बने है 2024 के पहले नौर्थिस्ट की सभी राजदानी, रेल और एर इससे जूब जाएगी यह कोई छोटी बात नहीं है आप मिलिटनसी की बात करते हैं तो मैं अब दक्षिन के और रुख करती हूँ आप साटरड़े को शनिवार को आप करनाटका में थे और आपने PFI की बात की कि BJP की सरकार है जिसने PFI को बैन किया और थोड़ा सा उसमें विवादासपत बयान ये भी था कि कॉंग्रिस जो है वो PFI को उच्छा रही थी तो वहाँ पर जो करनाटका के जो कॉंग्रिस लीडर्स हैं वो इस बात से काफी नराज हैं कि यह टिपिफाई किया आपने कि कॉंग्रिस और PFI एक थी मैंने इसा नहीं किया कॉंग्रिस और PFI यह थी मैंने यह कहा कि PFI के कैडर पर अलग अलग प्रकार के केस थे वो केस को समाप्त करने का प्रयास कॉंग्रिस सरकार द्वारा किया गया जिसको कौट ने रोका है अब इसमें इनको बुरा लगाने जैसा क्या या तो आप प्रयास न करते प्रयास करोगे तो सुनना पड़ेगा और दूसरी और हमने PFI को बैं किया है सफलता पूर्वक बैं किया है और मैं मानता हूं कि PFI इस देश में धर्मांधता और कट्टरता बढ़ाने वाला और्ग करने का वो लोग प्रयास कर रहे थे कई ऐसे डॉक्यूमेंट मिले हैं जो बताते हैं कि इनकी घतिवध्या देश की एक्ता और अखंडिता के लिए अच्छी नहीं थी तो हमने वाट बैंक की पूलिटिक से उपर उठकर इस पर कठोरता पूर्वक बैंड लगाने का फैसल कि दक्सिन करना तक और केरल का प्रॉब्लेम था चब हमने बैंड लगाने का फैसला दिया इस वक्त की पी एफाई ने देश भर में अपना काम फैलाने का सुबवाद भी कर दिती काफी हद तक फैला भी चुके थे और कुछ इस प्रकार की एजंसियों के पास सूचनाय भी आई जिसमें देरी करना या संका का लाब देना ठीक नहीं था इसलिए हमने इस पर नहीं किया और कठोरता के साथ बैंड लगा आए और बहुत अच्छे तरीके से समाज में कोई रियक्शन आईदर और साई से नहीं आए जी आप पुत्तुर गय थे और वहां पे आपने भ चार शुरू कर दिया है मिर्शार जी ने और एक कॉक्टेल बना रहे हैं हिंदुत्वा कम पेट्रियोटिजम इस सब को मिला के बड़ी दुरुभाग्या पूंच थीती है कि भारत माता का मंदीर कोई जो बनाता है जिसमें ताक्त्या टूपे से लेकर सावर्ज करजी से ल लगी है और भारत माता का मंदीर बनाने का जो प्रयास हुआ है मैं आपको कहता हूं आप भी कभी समय मिले तो जाएगा आप तो करना टक से ही है इतने अच्छे एट्मोस्पेर में वो मंदीर को इतना सांध क्लीन और निट बनाया है जिस ट्रस्ट ने बनाया है मैं तो उस सिद्रा महियर जी और डीके शिवकुमार कह रहे हैं कि आप अमिच्छा जी और मोदी जितनी बार भी आए करनाटका की लोगों ने तैकर लिया है कि बीजेबी की सरकार नहीं आएगी इस बार चलिए वो तो ऐसा ही कहेंगे हमारे अच्छा नहीं कहेंगे क्योंकि हमारे सामने वह चुनाव लड़ रहे हैं मगर करनाटक के अंदर पूर्ण बहुमत की भारती जनता पार्टी की सरकार बनने जा रही है मैं करनाटक चार बार गया हूं विगत दो महिने पांच बार गया बीजेपी का लेकिन आप मानते हैं कि बाकी इलाकों में भी उत्तर करनाटक और हिद्राबाद करनाटक में मैं जाकर आया हूं और मैंने शुरुआ तो मांडिया से करी हैं मांडिया में इतनी बड़ी भारतिय जनता पार्टी की कभी नहीं हुई तो मांडिया की जनता भी अ करनाटक की रादनीती के लिए जेडियेस जो है वो भी कह रहे हैं कि हम पर परिवारवाद का आरोप लगाते हैं अमिर्शा जी लेकिन उनके पार्टी में भी तो इतने सारे लोग हैं जो कि सेकइड जैनरेशन थार्ड़ जैनरेशन थे इस लोग मेरी पाटी में में भी है अगर मेरी पार्टी में ऐसा नहीं है कि पार्टी का आध्यक्स उसके बाद उसी के परिवार का व्यक्त सिम्ण समाप्त कर दिया है इस प्रकार के आँख में धूल जोंकने वाले बचाओ जन्ता के सामने रखकर आप परिवारवाद को छुपा नहीं पाओगे आपने कश्मीर के बारे में भी ये कहा था जब आर्टिकल 370 पर जब हमने इंटर्व्यू किया था तब उस वक्त भी आपने कहा था कि परिवारवाद जो है वो खतम हो जाएगा कश्मीर में नए नेता उभरेंगे लेकिन अभी भी वहाँ पर अभी चुनावी कहां हुआ है पर तैयारियां तो शुरू हो गई है तो तैयारी तो करने का सबको अधिकार है जनता का मेंडिट देखे गया अब ये जो पंच सरपंच चुनकर आए हैं इसमें से ही नही नया नेत्रूते इमर्ज होगा वहीं से कश्मीर के निता निकलेंगे सर जहां पर आप ओपोजिशन की पार्टी पर परिवारवाद का आरोप लगाते हैं वहीं कॉंग्रिस जो है अब आपकी पार्टी पर आपकी पार्टी पर मित्रता का आरोप लगा लिए कि मित्र बीजेपी के जो मित्र है अडानी जी के बारे में कहा जाता है कि उनको सभी contracts मिल रहे हैं और BJP जो है उनका जो defense है वो इतना नहीं है इतना strong नहीं है अभी Supreme Court ने केस का संग्यान लिया है देश की cabinet के सदस्य नाते जब Supreme Court ने किसी matter को seize किया हो उस वक्त मेरे लिए बोलना ठीक नहीं होगा परन्त इसमें BJP के लिए कुछ छुपाने को नहीं है और ना किसी बात से डरने की जरूरत है जी निर्मला जी ने भी कहा था संसद में कि हमें Congress से corruption के बारे में सीखने की जरूरत नहीं है कि मतलब वो हमको जो पार्ट पढ़ाने की कोशिश कर रहे हमको आप से सीखने की जरूरत नहीं है यह उन्होंने संसद में कहा था लेकिन राहूल गांदी जी की पूरी speech जो है सिर्फ अदानी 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 पर था अब वो तो उनको क्या speech देने उनको सोचना चाहिए इनकी जो script लिखते हैं इन लोगों को सोचना चाहिए इसमें मैं कुछ नहीं कर सकते क्योंकि वो कह रहे हैं कि जब उन्होंने भारत जोड़ो यात्रा की वो कह रहे हैं कन्या कुमारी से लेके कश्मीर तक लोग यही कह रहे हैं कि बीजेपी जो है वो पहले अंटी करप्शन थी लेकिन अब उनमें क्रोनी कैपिटलिजम वाली बात शुरू के लिए? होता है यह भी आरूप भारती जनता पार्टी पर आज तक कोई नहीं लगास पाया है उनके जमाने में उन ही की एजंशियों ने चाहे कैग हो चाहे सीवी याई हो उन्होंने करप्शन का संग्यान लेकर केस रेजिस्टर किये थे बारा लाग करोड के करप्शन के घोटाले किये थे जो इदारे हैं जो सिस्टम है उनके बारे में भी कहा जाता है कि कांग्रेस कहती है कि बीजेपी ने सारे सिस्टम को अपने कबजे में ले लिया इसलिए कोई क्या इंक्राइड नहीं होगी कोई इंवेस्टिगेशन नहीं नहीं सकते हैं कोड में जाते हैं मैं तो पेगासिस में भी कहा था आपके पास प्रूब है आप कोड में जले जाए ना गए हो सिर्फ सोर सरावा खरना चाहते हैं कॉर्ट तो हमारे कब जमिन नहीं है जो लोग गए पेगास इसका संग्यान भी लिया था कॉर्ट ने जज्जमेंट भी दे दिया कूछ जांच भी कर ली बीजेपी के स्पोक्स परसंस कह रहे हैं कि हर इलेक्शन से पहले ऐसे एक इंटरनाशनल कंस्पिरिसी होता है पहले रफाल था मैं बीजेपी के स्पोक्परसं को इसका जवाब दे नहीं दे मैं आपको बताता हूँ सुप्रियम कौर्ट ने इसका संग्यान लिया है इस बारे में मैं कम से कम अभी बात करना नहीं चाहूँ क्या कोई कंस्पिरिसी है सर्फ जैसे बीबीसी का डॉक्यूमेंट्री हो या फिर यह सब यह हिंटनबग का रिपोर्ट हो क्या आप भी ऐसे देखते हैं कि कि कोई कि स्प्रिया जो होता है इस पर एक हजार conspiracy कर लो कुछ नहीं होता है वो करोडों सूरिया की भाती तेजस्वी बनकर ही बार आता है यह तो मोदी जी के पीछे 2002 से कर रहे हैं और हर बार मोदी जी मद्बूत होकर सच्चे बनकर और जनता की ज्यादा लोग प्रिता हासिल करकर बारा आए हैं प्रधानमंतरी ने स्पीच में भी यही कहा था कि कमल जो है कीचर में ही उपता है तो जितना मर्जी कीचर उन पर फैंका जाए पार्टी और वो उभर कर आएंगे लेकिन उनको सुनने के लिए कोई तयार नहीं था पार्लिमेंट का डिस्कोर्स इतना खराब हो चुका है शोर शराबे की बीच प्रधानमंतरी का पूरा देश सुनता है जो सांसत को तय करती है न वो जनता पूरी सुनती है अब सोचल मीडिया प्लेटफॉम पर चली जाए और मोदी जी के भासन के पर कॉमेंट्स पड़िए पूरी जनता सुनती है अब पुलिटिकल स्टैन लेकर कु भी नहीं सकते क्योंकि हमारे शब्द भी एकसमेंज किये जाते हैं पहली बार एकसमेंज नहीं हो रहे हैं इसके पार्लामेंट के प्रोसीडिंग एकसमे suck सब श्याजπό बायों से भरा पड़ा आपने भी कहा था जब अधिरंजन जी ने पपू शब्द का इस्तमाल किया तो आपने कहा कि किसी भी संसद के लिए ऐसे शब्द इस्तमाल नहीं करने चाहिए आपने भी कहा उस वक्त सब हस पड़े क्योंकि वो शब्द जो है इतना अजीब लगा कि संसद में कोई वो शब्द कह रहा है तो वो पर उसके बाद गाली गलोच भी शुरू हो चुकी है आप इसके बारे में कुछ कहेंगे कि मैं तो मानता हूं कि जनता सब कुद देख रही है और जनता इवेल्यूएशन भी करती है अब इंडियन डेमोक्रसी इतनी मजबूत हो गई है इतनी मैच्चोर हो गई है कि वोट काश करते वक्त इस सारी चीज़ों का संग्यान भारत की जनता लेगी पर संसद होने के नाते एक संसद होने के नाते क्या आपको नहीं लगता कि सभी पार्टियों को मिल बैठ कर कुछ करना चाहिए क्योंकि लोग तंग आ चुके हैं यह सब देखकर मतलब इस डिस्गस्टेंग दिखिए हमें कोई परहेज नहीं है किसी के साथ बैठने के इनिसिटी तो सबने लेना पुड़ेगा जी मैं अब जो राजों में चुनाव होने वाले हैं आठ कुछ राजों में चुनाव होने वाले हैं बहुत से लोग कहते हैं कि यह बार-बार जो चुनाव होते हैं मतलब बारा महीने में आठ राजों में अगर चुनाव होंगे त administration, running the country ये सब backseat ले ले जाए सिर्फ election campaign ही चलता रहता है इसके लिए प्रद्यान मंत्री जी ने पंचाज से पार्लामेंट के चुनाव एक साथ कराने का एक विचार देश की जनता के सामने रखा है सभी दलों के सामने भी रखा है पार्लामेंट में भी उन्होंने बोला है और मैं मानता हूं कि समय आ गया है कि इस पर विचार होना चाहिए पर कब हो गई ये मतलब अब दिखिए इसमें सबसे चर्चा तो करने ही पड़ेगी सबसे चर्चा करकर ही ये हो सकता है मगर प्रदानमंत्री जी की विचार रखते ही एक बहस तो छेड़ गई है सब लोगों को लगता है कि हर साल चुना होना हर महीने चुना होना वो लोगतंत्र के लिए भी ठीक नहीं इसका एक ही समय निस्चित कर लिया दे प्रदानमंत्री राजस्तान गए थे अब राजस्तान, चात्यसगर, करनाटका और मध्यप्रदेशी चार बहुत बड़े राज्ये हैं जहां पर चुनाम होने वाले हैं आप थोड़ा सा ब्रेकडाम करके हमें बता सकते हैं कि राजस्तान में क्या आप देख रहे हैं एक चेंज जैसे आपने पलट कहा था मैं तो मानता हूँ कि ये चारो राज्ये राजस्तान, करनाटक, राजस्तान, चथिसगर, और मध्यप्रदेश भारतिय जनता पार्टी के मजबूत राज्ये हैं हम चारो जगे पर जीतेंगे माध्यप्रदेश में आप नहीं समझते कि इतनी देर से BJP की सरकार चल रही है जो कॉंगरेस है वो कहते हैं कि लोग उप चुके हैं बोर हो चुके हैं एक ही पार्टी गुजराद में भी बहुत सालों से चल रही है गुजराद में तो आपने पुर्ज़ोर कोशिश की आप और मोदी जी आप दोनों के होम स्टेट है वहाँ पे तो जीतना ही था आपको ने ऐसा नहीं होता है जब जनता बुरियत मैसूस करती है तो कोई नहीं जीता सकता मगर नई नई योजनाए जो भारती जनता पार्टी की सरकार केंद्र सरकार और राज्य सरकार है लेकर जा रही इस का जनता स्वागत करती है मोदी जी की लोग प्रियता का जनता स्वागत करती है और मोदी जी ने देश को जिस जगह से जिस जगह पे पहुंचाया है उसका जनता स्वागत करती है वो एप्रिसेट करते हैं कि इस देश को पूरी दुनिया में सनमान दिलाने का काम नरेंद् मुदीजी ने किया है हमारे देश के अर्थक्र दंत्र को घ्यारवे नमबर से । पांच Pear नमबर पर पौंचाने का काम किया है और देश के सामने पांचrä ट्रिलियन आमेरिकिः डॉलर की इकोनोमीब का लकस रखा है इसके साथ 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 करोड लोग जो आजादी के बाद चलावा हुआ महसूस करते थे कि सम्विदान ने हमें कुछ ले दिया वो साथ करोड लोगों के जीवन स्तर को उठाने के लिए एक बहुत पवित्रता के साथ सफल प्रयोग करकर उनके जीवन स्तर को उठाए गया है G20 जो चलने वाला है पूरे कांट्री में इसके बारे में यह भी कहा जाता है कि जहांपर भारत को एक शोकेसिंग हो रही है भारत के राजयों को इसको एक इलेक्शन की तौर पर भी इस्तमाल किया जाएगा election propaganda या election campaign की तोर पर क्योंकि मोदी जी के छवी को लेकर सब जगे बात होगी और world leaders जो है वो मोदी जी के साथ आएंगे तो it will be used for domestic purpose also तो क्यों नहों अगर मोदी जी क्यों मोदी जी के समय में ही G20 का नेतू तो भारत को मिला है और यह सस्वी तरीके से अगर G20 की पूरी समिट सफलता से समाप्त होती है तो मोदी जी को yes मिलना ही चाहिए क्यों न मिले किसको मिले तो opposition को मिले स्वाभाई ग्रूप से प्रदानुंत्री जी को मिलीगा और जीस प्रकार से उन्होंने आये जनक रखिया है पूरी दुनिया अस्चर्य जनक तरीके से देख रही है किसी भी देश में G20 की सिरीज उप मिटिंग्स को चार या पांस सहर के बार नहीं ले जा पाए हमने हर राज्यों को मौका दिया है इतने बड़े देश में कोई राज्य और कोई के अंदर साचित प्रदेश छुटा नहीं है यह बहुत बड़ी उपलबड़ी है और कितनी तैयारी करनी पड़ती है इसके लिए और आज समगरब भारत की विवीत्ता का अलग-अलग हमारी संस्कूरूतियों का अलग-अलग खान-पान, अलग-अलग वेश्बुसा, अलग-अलग प्रकार की भासाओ का मैसेज लेकर पूरी दुनिया वापिस जाएगी बीजेपी के बारे में का चाता है हर चीज जो है वो गाजे-बाजे के साथ किया जाता है जी-ट्वेंटी भी वैसे ही किया जा रहा है, कॉंटेंट अगर हो या ना हो लेकिन उसको प्रोजेक्शन, उसकी मार्केटिंग बहुत अच्छी तरह होनी चाहिए देखें मार्केटिंग का बेजिक सिद्धान थे, प्रोडक्ट अच्छी हो तो ही लॉंट टर्म में मार्केटिंग सफल होती है टेजी से आगे बढ़ाने के लिए जो प्रयास हुए है सिर प्रयास नहीं सफलता भी मिली है उसको गवरों के साथ देश और दुनिया के सामने रखना झाई और मैं मानता हूं ये प्रदान मंत्री जी का सिर्फ गवरों नहीं हो रहा है पूरे भारत का हो रहा आ यह भी कहा जाता है कि BJP जो है वो जम्मु कश्मीर को लेकर कहा जा रहा था कि BJP जो है वो इट इस राइट इस राइट अरी इमाजिन हिस्ट्री मतलब करन्ट जो है वो तो चल ही रहा है लेकिन हिस्ट्री को भी रिराइट कर रहा है कश्मीर को लेकर कहा जाता था और इस about a past which you want to erase a certain past की मुगलों को erase कर देते हैं जो नहरू जी का contribution है उसे erase किया जा रहा है 370 के रेपनस में कहती है सिर्फ 370 नहीं नहीं तो नहरू जी के कारण 370 ही आया तो हमें तो हमारा तो एजंडा है 1950 से डाला तब से है कि नहीं होना चाहिए था इससे देश का नुकसान हुआ है और अब इस सिद्ध भी हो रहा है जीस तरह से जम्मु कस्मीर के अंदर डेवलप्मेंट हो रहा है जम्मु कस्मी में जीस तरह से आतंगवाद दीरे-दीरे समाप्त हो रहा है सारे आकड़े आप देखिए धेर सारा परिवरतन जमुकस्म में होई रहा है और बाकी राजों में जो हो रहा है वहाँ पर भी आप जैसे कह रहे हैं कि रीनेम ऑफ सिटीज आपने लखनाओं को रीनेम करना है हर चीज मतलब जो मुगलों का जो कॉंट्रिब्यूशन है उसे हटा दीजिए नेरु परिवा को अगर कोई स्थापित करना चाहते इसमें किसी का आपती नहीं हो और जो रीनेमिंग ऑफ सिटीज की बात चल रहे हैं दिखें एक भी सहर ऐसा नहीं है जिसका पूराना नाम नव हो और बढ़ला है इसको हमने बहुत सोच समझ कर हमारी सरकार उने फैसले लिए हैं और हर स आप समझ से हैं क्या आप अल्रेडी एक एजेंडा लेकर चल रहे हैं कि 2024 के इलेक्शन के लिए क्या मुद्दा होगा बीजेपी के लिए क्या मैसीजिंग होगा देश का विकास सुरक्षित देश देश से अर्थ तंत्र को विश्व में सबसे तेज गती से बढ़ने वाला अर्थ तंत्र बनाना भारत का घौरव समगर विश्व के अंदर पहुंचाने का प्रयास और सफलता पूर्वकिस की स्विक्रिती आई है और देश के साथ करोड गरीब लोगों के जीवन स्तर को उठाने का आठ साल के अल्पकाल के अंदर जो प्रयास किया और हम उठाने में सफल भी हुए है और देश सारी सिद्या रेलवे में आमुर्चूग परिवर्तन हो रहा है अंतरिक्स के क्षेत्र में नई नीती बनकर आज हम अंतरिक्स के पॉलिसी बनकर ढ्रॉन के क्षेत्र में भी हम आगे बढ़ रहे हैं खदानों के क्षेत्र में भी बहुत सारी पॉलिसी हमने तै की है इंडस्ट्रियल डेवलप्मेंट के लिए बेकिन इंडिया को सफल बनाने के लिए भारत समगर विश्म उत्पादन का हब बने इसके लि करना मैं मानता हूं बहुत बड़ी सिद्धी है वहां पंथी उग्रवाद लगबग लगबग समाप्ति के आरे पर है जम्मु कस्मीर के अंदर आतंकवाद पर पून तया हमारी एजंचियों का कंट्रोल है वर्चस्व है नौर्थिष्ट के अंदर पूरा एक प्रकार से ज ज्यादा उग्रवादी ग्रूपों के लोगों को मेंस्ट्रीम में लाने में सफलता हुए नौर्थिष्ट पहली बार विकास का अंदबव कर रहा है मैं तो अभी तृपूरा में गूम रहा हूं आज भी एक मैं बहुत गरिब घर के अंदर बोजन करने के लिए गया था उ सब्सक्राइबारती स्किन तो गरीब के घर में पहुंचा है सारा और बाहरी धान का बड़ा प्लास्टिक का बूरा बड़ा था मैं क्या करोगी धान को दीरे-दीरे यूज करोगी कि ना अब तो फ्री चावल मिलता है इसको हम बेच लेंगे सरकार धान खरीदती भी है बा बाकी जीवन जरुवयात की चीजे उसके जीवन को वह अपक्रेड करेंगे इसके गर में लगबग लगबग मैंने ऐसा पूछा नहीं प्लास्टर वाले घर की चमक थी अभी कलर भी नहीं लगा था तो यह परिवर्तन जो है मैं मानता हूं कि 2024 में कहीं कोई परदा नहीं है देश एक तरफा मोदी जी के साथ आगे बढ़ रहा है परिवर्तन की राजनी ती ये आप पिछले आठ साल और अब दो साल लेकिन क्या आप 2024 में आप प्रिंसिपल ओपोजिशन किसे मानते हैं कॉंग्रिस लेट बाई राहूल गांदी लेकिन भारत जोड़ो यातरा के बाद अब तो ऐसे ही लग रहा है कि मोदी जी के खिलाफ तो अब राहूल गांदी ही खड़े होंगे क्योंकि ममता जी वगरा तो तो देखें नहीं ये तिन दाज्यों में चुनाव है कितना असर होता है राहूल गांदी तो आए नहीं कैम्पेंड करने के लिए त्रिपुरा तो आए नहीं वह आना ना उनकी फुर्षत का सवाल है परन्तु परिणाम तो आना चाहिए न देखें न क्या आता है काउंटिंग के दिन लेकिन कॉंग्रेस तिनों पूरा ने कॉंग्रेस के राज्य कितनी मदवूती मिलती है देखते है परिणाम में तो वह अब गढ़बंधन के साथ अब गढ़बंधन में भी तो मिलेगी सीट शेरिंग किया है लेकिन कॉंग्रेस पार्टी कहती है कि राहूल गांदी के भारत जोड़ो यात्रा से बीजेपी काफी रैटल हो गई है डर गई है कि राहूल गांदी का इमेज चेंज हो गया है चलियो मुखा एक विचार है मैंने मानता कि इस प्रकार की बातों को देश की जनता सही मानती है जब आप हो मिनिस्टर बने थे आपका क्या गोल था और आप उसको अचीव करने में किस हद तक काम्याब रहे हैं इस प् बढ़ कर कहना मेरे लिए बहुत कठीन होगा प्रन्तु मैं अतना निश्चित मानता हूं कि मोदी जी के नेत्रुत में भादपा सरकार ने जो नितियां बनाई है वो नितियों ने भारत को विश्व के फलक पर पहुँचाने का काम किया है भारत के अंदर धे सारे सकारात्म अक्षक परिवर्तन हुए है नई सिक्सानिति एक ही काम ऐसा है जो पचास साल तक भारत को प्य करेगा भारत की नई पीडी बनाएगा भारत के विचारों वाली नई पीडी बनेगी जो आने वाले दिनों में पूरे विश्व के अंदर चका चॉंद करने वाली सफल्था ल रहा हूं हर बार जब सिक्सानिती आती है इसका बहुत विरोद होता है क्योंकि डेल सारी कम्यों को लोग धौन कर निगाल देते हैं इस प cambi किसी। mucha क्या पढ़ाई नहीं होगा नेहीं इसा नहीं हूत सिक्सावित तो पढ़ते यह और विबाकी से अपने विचार भी रखते हैं परन्तु इंप्लिमेंटेंटेंशन की सुरुवाद भी हो रही और सारवत्री की इसका स्वागत हो रहा है जी मैं तो कहीं जगे इसके समिनार में भी गया हूं इंटर्नल सेक्यूरिटी को लेकर आपके क्या आप वाट वर यो गोल्स जैसे आपने 370 वाला किया आपने आर्टिकल 370 वास प्राइम आपके उसने तो इसके अलावा कर जमू कश्मीर के अलावा नकसलवाज को खतम करना क्या था तीन होट स्पोट वाले जगे थी इंटर्नल सेक्यूरिटी की दुरुष्टी से मोदी जी के नौ साल के सासन में तीनों जगों जगह पर स्थान्तिप प्रस्तापित होने लगी है वामपन्ति उगरवाद बिहार और जार्खन लगबग-लगबग समापती हो चुकी है 36 गड़ में भी हमने सिक्रिटी वेक्टियूम को भरा है मुझे भरोसा है कि बहुत कम समय के अंदर भी ही वहाँ पर हमें सामने स्थिती बनाने में बहाल करने में फायदा होगा 20 साल के बाद पहली बार हताहत होने वाले नागरीक और सुरक्सा कर्मियों का योग सौके नीचे आया है 20 साल के बाद और वंठर जिल्ले रह गये हैं बहुत बड़ी उपलब दी है इसी तरह से जम्मू कस्मियों में भी टेरिजम से रिलेटेड सभी प्रकार के आंकड़े जब से टेरिजम सुरूव हुआ तब से लेकर आजकर सबसे अच्छी स्थिति में करोडो यात्री जम्मू कस्मियों जा रहे हैं सुरक्सा से यात्रा करकर वाफिस सारे टूरिस जा रहे हैं कोई दिक्कत नहीं है इतने बाई एर पैसेंजर कभी नहीं गए थे जितने अभी गए हैं तो यह बहुत बड़ा परिवर्तन है और नौतिश्ट में आप देखी रही है खालिस्तान जो मूव्मेंट है उसके जो टेरिस हैं बाहर से उनको उनको समर्थन दे रहे हैं इंटर्नली इंडिया में भी जैसे चंदिगर में भी कुछ लोग निकले थे बाहर वाइ हैं पंजब सरकार से भी हमारी चर्चा होती है सभी एजेंस्यों का कॉडिनेशन अच्छा है मुझे विश्वास है कि हम इसको पनपने रहेंगे क्या हम कैनडा यूके इन सबसे इंटर्नल सेक्यूरिटी को लेकर उनसे बात कर रहे हैं हम दिखे स्मिता जी इस परकार की बा हमारी क्रेडिबिलीटी है किसी को डरने की दिरूरत नहीं है आप राउंड अप अगर हम करें कि इंटर्नल सेक्यूरिटी के मामले में हम लोग जब आपकी सरकार आई 2014 से और अब तक सबसे एक खास उपलब्दी आप कहाना है तीनों थियेटर के अंदर बहुत बड़ा डाले हैं यह अंकडा 22 साल के बाद 100 से कम हुआ है जीले बहुत सारे मुक्त कर दिये गए यहां से अब सफ़ाव साथ प्रतिसत से ज्यादा क्षेतर के अंदर उठा लिया गया है नौर्थ हिस्ट में से यही बताता है कि स्थिती अच्छी है करोडो यात्री टूरिष्ट औ तूर करकर दर्शन करकर अमर्नात का और वश्णो देवी का सफलता से आनन के साथ वापिस जमू कश्मीर में आपने कहा था कि स्टेट हुड वापस आएगा आप ने यह वादा किया था कि एक नहीं मैंने बहुत स्पर्ष्ट वादा कहा था एक चुनाओ के बाद आए या जमू कश्मीर के चुनाओ के और जमू कश्मीर के चुनाव अभी आप नहीं कह सकते हैं यह मैंट आता है मगर मत दाता सूची बनाने का काम अब लगग लगग समापती परे पिर इलेक्शन कमिसन ने कॉल लेनी है मेहबुबा मुप्ती और ओमर अब्दुला कहते हैं कि पहले कभी ऐसे नहीं हुआ था कि कोई चुनाम नहीं हो रहे इतने सालों साल चुनाम नहीं हो रहे and there is a system of you know getting things done लेकिन वो हो नहीं रहा है ordinary citizens के घरों पर bulldozer चलने लग गये हैं arbitrary हो रहा है देखे अगर मनमाने तरीके से घरकानोनी तरीके से कुछ भी हो रहा है तो सब कौट में जा सकते हैं एक बात जहां तक चुनाओ का सवाल है उनको कभी क्यों पंच सरपंच जिला पंचाथ तैसिल पंचाथ के चुनाओ की याद नहीं आती है वो हमारे ही सासन में हुए हैं सत्तर साल से आप लोगों ने नहीं करे थे तिन परिवार अपना कपजा बना कर जमो कस्मीर में बैठे थे और आजे सारे चिला रहे हैं एक भी जगह घटना होने के बाद में फारुक साब कस्मीर से इंगलेंड चले गए थे किसके समय में टेरिजम बढ़ा किसने बढ़ने दिया इसका जवाब उनको देना चाहिए महबूबा जी तो कह रही है कि बीजेपी ने तो जमो कश्मीर में पैलेस्टाइन को छोड़िया अफगानिस्तान बना दिया है चले आप बहुत सीरियसली ले रही उनको लेना तो पढ़े गाना सर वो है वास्तविक सीति का आकलन करकर सीरियसली लेना चाहिए पर वो आजकल तो वो ही है अभी तक तो कोई नेता उभरे नहीं है अभी भी ओमर अब्दुल्ला है और नेवुवा है फॉर्मर चीफ मिनिस्टर है ने वो तो है एक वार बनने के बाद पुरा जीवन सबी लोग फॉर्मर रहना ही परता है जी अच्छा धन्यवाद अविशाजी आपको all the best for the elections अभी एक पूरा साल आपका चुनाव परिणाम आए तब देख लेना मोदी जी की नित्युत में भारती जन्ता पार्टी बहुत यसस्वी होकर चुनाव में बार आएगी और आगे वाले 23 में चुनाव जो आ रहे हैं हमारे चारो रज्य अच्छे हैं बहुत अच्छे से परफॉर्म करें मीडिया को अगर आप देखे तो वो तो कह रहे हैं कि नेक टूनेक चल रहा है त्रिपुरा में चलिए मुझे लगता है जो मैंने बता है हर बार मीडिया हमारे साथ सरुआ तो नेक टूनेक ही करता है आच्छा दन्यवाद धन्यवाद